हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी भावी शिक्षकों और मेरे प्यारे भाइयों बहनों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Shree Guru academy पर। फ्रेंड्स, आज हम मैथ पेडागॉजी के प्रश्नों को लेकर के आए हैं जो कि साथियों आपके CTET के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथियों, जैसा कि आपको पता है, मैंने आपके मैथ पेडागॉजी की प्रैक्टिस को शुरू कराया है, ठीक है। तो आज उसी क्रम में हम प्रैक्टिस थ्री लेकर के उपस्थित हुए हैं। फ्रेंड्स, ये प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर में CTET में पूछे गए हैं। तो साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है और वीडियो को चलते हैं शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को दबा देंगे और ये मैटर पीडीएफ फॉर्मेट में प्राप्त करने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथियों आपका कीमती टाइम खराब ना करते हुए चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि आपका एग्जाम जो है पाँच जुलाई को अभी तक जो है निश्चित डेट बनी हुई है, तो हो सकता है कि आपका एग्जाम पाँच जुलाई को हो जाए, तो आप जो है तैयारी में लगे रहें। देखते हैं साथियों पहले प्रश्न को क्या है कि गणित में प्रश्न का अर्थ क्या है, ठीक है। गणित में प्रश्न रखने का अर्थ क्या है, ठीक है। ऑप्शन पहला है विषय वस्तु के विषय में प्रश्नों का सृजन करना, दूसरा है प्रश्नों को हल करने में असमर्थता, तीसरा है कक्षा में संदेह प्रस्तुत करना और चौथा है प्रश्न हल करना। बताइए साथियों क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर। तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर बताऊं, देखिए अब हमारा क्या है, प्रश्न रखने का उद्देश्य ये नहीं है कि प्रश्न सॉल्व हो जाए, है ना। क्या है कि प्रश्न बाई चांस गलत भी हो सकता है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम सॉल्व ही करेंगे, है ना। और अगला क्या है कि संदेह प्रस्तुत करना कक्षा में, है ना, तो ये भी हमारा उद्देश्य नहीं है। साथियों मैं आपको बताऊं आप पेडागोजी में प्रश्नों को कैसे लगाएंगे। तो साथियों सबसे पहले तो आप जो है बच्चे को सब कुछ मान लें, ठीक है। यानी बच्चा क्या है, तो बच्चा वैज्ञानिक है, बच्चा भगवान है, ठीक है। और शिक्षक क्या है, केवल एक हेल्पर के रूप में माना जाता है, जो कि हमारी राष्ट्रीय पाठ्यचर्चा पाठ्यचर्या जो है दो हज़ार पाँच की, वो भी यही कहती है, ठीक है साथियों। तो यहाँ पर प्रश्न हल करना ये ऑप्शन कट जाएगा और तीसरा ऑप्शन भी कट जाएगा, ठीक है। चलते हैं दूसरे ऑप्शन की तरफ, क्या है, प्रश्नों को हल करने में असमर्थता। तो ये तो बिल्कुल ही गलत है, है ना। क्या प्रश्न रखने का हमारा ऐसा उद्देश्य कुछ भी नहीं है कि हम क्या है बच्चों को प्रश्न हल करने में असमर्थता व्यक्त हो, ऐसी है ना। तो क्या है, अब देखते हैं आप, आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। और इसमें क्या आ रहा है, सृजन, ठीक है। सृजनात्मक अगर सृजनात्मकता अगर आपको दिखे प्रश्न में, सृजन और सृजनशील इत्यादि, है ना, तो ये आपके जो है पॉजिटिव विकल्प होते हैं, ठीक है। तो मैंने साथियों आपको बताया है कि आप पेडागॉजी में किस तरीके से क्वेश्चनों को लगाएंगे, ठीक है साथियों। तो क्या है, आप जो है निगेटिव पॉइंट ढूंढेंगे, ठीक है, और जो जो है पॉजिटिव पॉइंट है उनके लिए हम आंसर मानते हैं, ठीक है। क्या है अगला प्रश्न, गणित की अच्छी पाठ्य पुस्तक में होते हैं बहुत सारे क्या, प्रमेय और उनकी उत्पत्ति, और दूसरा है अन्वेषण के लिए प्रश्न, तीसरा है अभ्यास प्रश्न और चौथा है हल किए हुए उदाहरण। अब फ्रेंड्स आप देखिए यहाँ पर आपके लिए आंसर कैसे लगाना है।
आपको लगाना है जो सबसे ज़्यादा उपयुक्त है, है ना, वो विकल्प आप, विकल्प आपके लिए यहाँ पर चूज करना है, ठीक है साथियों। तो क्या हो जाएगा बताइए यहाँ पर आंसर। तो साथियों क्या है, जैसे पहला ऑप्शन क्या है कि प्रमेय और उनकी उपपत्ति, ठीक है, तो ये जरूरी है, लेकिन क्या है सबसे ज़्यादा जरूरी नहीं है, ठीक है। अगला है अन्वेषण के लिए प्रश्न, यानी कि खोज के लिए क्या है, बच्चा खुद से चिंतन करे और खुद से खोज करे, समझे, है ना, ये अन्वेषण जो है सबसे ज़्यादा जरूरी है, ठीक है, प्रश्नों में, ठीक है। और क्या है अभ्यास प्रश्न, तो जरूरी ये भी है, लेकिन ये जो है सबसे ज़्यादा जरूरी नहीं है। और हल किए हुए उदाहरण भी जरूरी हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरी नहीं है, ठीक है। तो जड़ से शाखा का नियम इसमें हमने लगाया है, ठीक है। तो साथियों पैडागॉजी के प्रश्नों को हल करने के लिए मैंने कुछ नियम बताए हैं, वही नियम आप फॉलो करें और उन्हीं से क्या है सभी प्रश्न हल होते हैं, चाहे आप कोई सी पैडागॉजी ही क्यों ना सॉल्व कर रहे हैं, चाहे वो मैथ की हो चाहे किसी और विषय की हो, ठीक है। अगला देखते हैं क्या है, गणित में दुश्चिंता के लिए निम्नलिखित में से कौन सा घटक उत्तरदायी नहीं है। फ्रेंड्स बताइए यहाँ पर आंसर, क्या पाठ्यक्रम हो जाएगा या विषय की प्रकृति या लिंग या परीक्षा की पद्धति, ठीक है, ये आपको बताना है। फ्रेंड्स कौन सा घटक क्या है नहीं है, क्या है कि जैसे गणित है, अब गणित में कुछ बच्चे जो है जो है क्या करते हैं, वो ये सोचते हैं कि गणित जो है कठिन सब्जेक्ट है ना, और उसमें क्या चिंता व्यक्त करते हैं, तो उसका कारण कौन सा नहीं है। क्या पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम साथी हो सकता है, क्योंकि अगर पाठ्यक्रम आपने बच्चे के हिसाब से तैयार नहीं किया है तो बच्चे उसमें कठिनता महसूस करेंगे, है ना, तो ये हो सकता है। विषय की प्रकृति क्या है कि गणित में आप, आप जो है अगर ऐसे प्रश्न रख देते हैं जो जो है बच्चे के स्तर से ऊपर हैं तो वो भी जो है गलत रहेगा, ठीक है। लेकिन लिंग का साथियों चिंता से कोई भी मतलब नहीं होता है ना। तो गणित क्या है, बच्चे हों चाहे बच्चियां हों, सभी के लिए जो है समान रूप से बच्चे सीख सकते हैं ना, वो क्या है लिंग पर डिपेंड नहीं करता, ठीक है। और परीक्षा की पद्धति क्या है, अगर आप परीक्षा इस तरीके से लेते हैं कि बच्चे को आपने एक कोने में बिठा दिया और एक प्रश्न पत्र जो है दे दिया और उससे कह दिया कि लिखते रहे लिखते रहे, है ना, तो ये पद्धति भी जो है बच्चे को परेशान कर सकती है, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए परीक्षा में, परीक्षा में हमें जो है ज़्यादातर मौखिक प्रश्न रखने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर। चौथा प्रश्न क्या है हमारा, चौथा प्रश्न देख लेते हैं कि ज्यामिति में उपपत्ति लिखने, लिखना जो है संकेत करता है किसकी ओर, कथन के तर्क या औचित्य की ओर, ठीक है। दूसरा है ज्यामिति प्रश्न के वर्ण को, और तीसरा है किसी आकृति को खींचने के पद को, और चौथा है द्विरटंतीय तालिका को जिसमें अभिगृहित और निगमन है, ठीक है। बताइए क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर।
तो फ्रेंड्स क्या है आंसर तो आप लगा ही देंगे, लेकिन जो है थोड़ी व्याख्या पर भी आप जो है ध्यान देंगे, क्योंकि कल क्या है, कल जब हम टेलीग्राम पर अपना टेस्ट कराते हैं जिसमें क्विज हम कराते हैं, उसमें बच्चे बोल रहे थे कि सर मैथ समझ में नहीं आता है। तो मैथ के लिए आप जो है कंसंट्रेशन के साथ पढ़ें और खासकर जो पेडागॉजी है, ठीक है। तो इसमें जो मैं बताता हूँ उनके लिए आप ध्यान से रखें, ठीक है। क्या है कि ज्यामिति में उपपत्ति लिखना संकेत करता है किसकी ओर, तो अब क्या है उपपत्ति लिखना, अब इसमें क्या लेना है हमारे लिए पॉजिटिव, ठीक है। तो पॉजिटिव क्या है इसमें, अब देखिए कथन के तर्क या औचित्य को, है ना, ये साथियों क्या है तर्क, यानी बच्चे इसमें जो है तर्क की बात हो रही है ना, तर्क करेंगे बच्चे तो अच्छी तरीके से सीखेंगे। अब क्या है, तो ये विकल्प आपका सही हो गया ए। अब देखते हैं कि दूसरा ऑप्शन क्यों नहीं होगा, ठीक है। तो ज्यामिति प्रश्न के वर्ण को, अब साथियों इसमें क्या है, अब वर्ण अगर टीचर कर देता है ना और बच्चा अगर निष्क्रिय रहता है, तर्क नहीं करता है, कोई भी सवाल नहीं पूछता, तो ये उसके कोई भी काम का नहीं रहेगा, ठीक है। और अगला क्या है, किसी आकृति को खींचने के पद को, अब आकृति भी अगर खींच दी तब भी सही है, बढ़िया है, लेकिन क्या है ये बच्चे के दिमाग में नहीं घुसने वाला, ठीक है। और इसमें तो बिल्कुल ये गलत है, रटंती वाली बात आ गई है ना, तो इसे भी आप काट देंगे। तो सीधा सीधा ऑप्शन वन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो गया। चलते हैं प्रश्न अगले अगले प्रश्न पर साथियों, क्या है प्रश्न नंबर फाइव, ठीक है। तो प्रश्न नंबर फाइव थोड़ा बड़ा है, पहले प्रश्न देखेंगे उसके बाद में ऑप्शन देखेंगे। क्या है कि दो पूरक कोण दो अनुपात तीन के अनुपात में हैं, उनको ज्ञात कीजिए। कक्षा सेवेंथ की एन सी ई आर टी की पाठ्यपुस्तक के उपरोक्त प्रश्न का संदर्भ है कि यह है ना, ये आपको बताना। निम्न श्रेणी का विचार है क्योंकि यह जानकारी का प्रत्येक स्थिति में उपयोग करने पर आधारित है, ये पहला ऑप्शन है, ठीक है। और अगला ऑप्शन क्या है, अगला देखते हैं, उच्चतर श्रेणी का विचार है क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी की व्याख्या की जाए, इसका विश्लेषण किया जाए और इसके प्रयोग से वांछित जानकारी प्राप्त की जाए, ठीक है। ये है आपका दूसरा विकल्प। तीसरा क्या है, उच्चतर श्रेणी का विचार है क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी से चित्र की रचना की जाए, ठीक है। और निम्न श्रेणी का विचार है क्योंकि यह स्मरण जो है ज्ञान पर आधारित है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब बताइए यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो देखते हैं, फिर से चलते हैं एक बार प्रश्न पर, ठीक है। क्या है इसमें देखते हैं, दो पूरक कोण दो अनुपात तीन के अनुपात में है, उनको ज्ञात कीजिए। कक्षा सेवेंथ की एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक के उपरोक्त प्रश्न का संदर्भ है कि यह, ठीक है। अब साथियों इसमें ज्ञात करने की बात हो रही है, ठीक है। तो ये निम्न श्रेणी के विचार तो है ही नहीं, पहले आप ये काट दें, जिसमें निम्न आ रहा है उसे आप हटा दें, ठीक है। अब अगला विकल्प क्या है, उच्चतर श्रेणी के विचार है क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी की व्याख्या की जाए, तो ये देख रहे हैं आप, और विश्लेषण किया जाए, है ना, और इसके प्रयोग से वांछित जानकारी प्राप्त की जाए, यानी कि जो आवश्यक जानकारी है वो प्राप्त की जाए। अब इसमें सबसे उपयुक्त विकल्प कौन सा है आपका, दूसरा, ठीक है। और फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, पेडागॉजी में जो सबसे ज़्यादा लंबे चौड़े विकल्प होते हैं वही आपके जो है राइट आंसर भी होते हैं कई बार, ठीक है। तो इसमें दूसरा आपका सही हो गया। तीसरा क्या है, उच्चतर श्रेणी का विचार है क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी से चित्र की रचना की जाए।
तो फ्रेंड्स ये जो है जरूरी नहीं है, इसमें केवल चित्र की रचना की बात हो रही है, ठीक है। और अगला भी जो निम्न श्रेणी की बात आई है तो इसे भी आप हटा देंगे, ठीक है। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं क्या है प्रश्न नंबर सिक्स, ठीक है। सिद्ध कीजिए ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जिसका वर्ग जो है इस प्रकार वर्ग दो है, है ना, और इस प्रकार की उपपत्ति है, ठीक है। क्या है कि ऐसी कोई परिमेय संख्या नहीं है, ठीक है, परिमेय संख्या नहीं है, ठीक है। क्या है इसके ऑप्शन, पहला है विरोध द्वारा उप-, उपपत्ति, और दूसरा है प्रति उदाहरण द्वारा उपपत्ति, और तीसरा है प्रतिस्थिति द्वारा उपपत्ति, और तीसरा है प्रत्यक्ष उपपत्ति। अब फ्रेंड्स क्या है आपके लिए सिद्ध करना है, ठीक है, यानी कि आपके लिए उपपत्ति जो है करके दिखानी है। चारों विकल्पों में उपपत्ति है, ठीक है। अब कौन सी तरह से आप सिद्ध करें जो सबसे ज़्यादा प्रभावी होगा, ठीक है। तो क्या होता है बताइए अब, यानी कि उदाहरण देना सबसे ज़्यादा प्रभावी जो है होता है। उदाहरण दे करके बच्चे अच्छी तरीके से समझते हैं। यहाँ पर दूसरा विकल्प आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या है विरोध, तो विरोध तो ये तो गलत बात है, है ना, विरोध की कोई भी बात नहीं करनी है, ठीक है। प्रतिस्थिति, तो इसमें क्या है बच्चा निष्क्रिय रहेगा, ठीक है। और प्रत्यक्ष उपपत्ति भी उतनी प्रभावी नहीं है जितनी कि उदाहरण द्वारा, ठीक है। तो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, उदाहरण द्वारा उपपत्ति। इससे क्या है बच्चे बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। और वैसे क्या परिमेय संख्या कौन सी होती हैं, तो वन टू थ्री और जो भी डिविजिबल वाली होती हैं, ठीक है। क्या है जैसे दो बटे तीन इत्यादि, ठीक है। ये क्या है सभी परिमेय संख्याएं, ठीक है। तो ये क्या है साथियों, ये आप सिद्ध कर देंगे किस तरीके से, इस तरीके से, जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। तो अगला ऑप्शन देखते हैं क्या है प्रश्न, प्रश्न नंबर सेवन, गणित की परियोजनाओं के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, ठीक है। पहला है वे समस्या समाधान कौशल को बढ़ाते हैं, पहला है। दूसरा है साथियों क्या, वे अंतर विषयी अनुबंधों को सिद्ध करते हैं, और तीसरा है वे गणित में अंक प्राप्त करना आसान करते हैं, और चौथा है वे अन्वेषण कौशल को प्रोत्साहित करते हैं। तो पहले तो आपको इसमें नहीं पर टिक करना है, ठीक है, नहीं है, ठीक है। तो क्या है हमारे लिए निगेटिव जो है ढूंढना है इसमें विकल्प, ठीक है। अब वे समस्या समाधान के कौशल को बढ़ाते हैं, गणित के प्रश्न जो है समस्या समाधान के कौशल को बढ़ाते हैं, ये बात सही है, ठीक है। और वे अंतर विषयी अनुबंधों को सिद्ध करते हैं, ये भी बात जो है सही है, है ना। अब वे गणित में अंक प्राप्त करना, अब देखिए इसमें अंक प्राप्त करने की हम जो है बात नहीं करते हैं, है ना। अगर बच्चे को हम अंक प्राप्त करने के लिए तैयार करेंगे तो ये क्या है, ये जो है सही नहीं है। और अन्वेषण वाली बात तो हमेशा पॉजिटिव में ही ली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सही है और जो सही है वो हमारे लिए नहीं लगाना है ऑप्शन। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा होगा आपका राइट, तीसरा ऑप्शन आपको यहाँ पर चूज करना होगा, ठीक है। चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर एट देख लेते हैं क्या है। सॉरी साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण और आंकड़ों के निरूपण के लिए उपयुक्त नहीं है, ठीक है। अब देखिए, पहला सर्वेक्षण, दूसरा क्या है वाद विवाद, तीसरा क्या है समाचार पत्र रिपोर्ट, और चौथा क्या है परियोजना, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपके लिए यहाँ पर बताना राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए तो आंकड़ों की जो जानकारी है यानी कि उसके लिए आपको प्रस्तुत करना है, ठीक है, और आज जो जानकारी है उसका जो है निरूपण भी करना है। तो आपकी जानकारी किसके आधार पर होनी चाहिए ये आपके लिए यहाँ पर बताना है, ठीक है, यानी कौन सा जो है उपयुक्त नहीं है, ठीक है। तो आपकी जानकारी सर्वेक्षण के आधार पर होनी चाहिए, ठीक है, कि आपने जो है किस तरीके से आप जानकारी को प्रस्तुत कर रहे हैं, ठीक है, और जो करंट में न्यूज़ चल रही है उस पर आधारित होनी चाहिए, ठीक है, और आपका जो है एक निश्चित जो है परियोजना आप जो है तैयार करेंगे और उसी के हिसाब से अपना जो जानकारी है उसे बच्चों के सामने क्लास में जो है प्रस्तुत करेंगे। लेकिन वाद विवाद की यहाँ पर जो कोई भी बात नहीं की गई है, क्योंकि यहाँ पर क्या है आंकड़ों के लिए प्रस्तुत करना है ना, जानकारी जो भी है, जो पाठ हमारे लिए पाठ योजना हमने तैयार की है उसमें पहले हम वाद विवाद की बात नहीं करते हैं, इसमें दूसरा जो है गलत हो जाएगा, निगेटिव पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं क्या है। उच्च प्राथमिक स्तर पर आंकड़ों के प्रबंधन का केंद्र होता है, ठीक है। पहला ऑप्शन क्या है आंकड़ों का केवल प्रस्तुतिकरण, अगला क्या है आंकड़ों का केवल संगठन, और तीसरा क्या है आंकड़ों का एकत्रित करने की तकनीक, और चौथा है आंकड़ों का संग्रह, संगठन और प्रस्तुतिकरण, ठीक है। ये आपके लिए यहाँ पर प्रश्न है। तो क्या है बताइए यहाँ पर साथियों, उच्च प्राथमिक स्तर पर आंकड़ों के प्रबंधन का केंद्र, ठीक है, क्या होता है, ठीक है। अब देखिए इसमें, अब आप देखिए पहला ऑप्शन, ठीक है, आंकड़ों का केवल प्रस्तुतिकरण, यानी क्या है आपने जो है मैथ में आप जो भी पढ़ा रहे हैं वो आपने सीधा सीधा बच्चों के सामने फेंक दिया और थोप दिया बच्चों पर, है ना, तो ये क्या है बिल्कुल गलत है, ठीक है। आंकड़ों के केवल संगठन, यानी आपने क्या है जानकारी इस तरीके से एडजस्ट कर ली कि बस बच्चों के लिए वो ही बताना है, उसमें जो है बच्चों का हमें कुछ भी लेना देना नहीं है, बच्चों से ना ही प्रश्न करने हैं, ये बात ये विकल्प ये कह रहा है, तो ये भी जो हम नहीं करेंगे, ठीक है। और अगला क्या है आंकड़ों को एकत्रित करने की तकनीक, तो ये कुछ हद तक सही है, लेकिन अगर हम चलें प्रश्न जो ऑप्शन नंबर हमारा फोर है उस पर क्या है कि आंकड़ों का संग्रह, संगठन और प्रस्तुतिकरण, है ना, ये जो है चारों इसमें देख रहे हैं आप, जड़ से शाखा का नियम अगर हम लगाते हैं तो यहाँ पर जो ये चौथा जो विकल्प है सबसे ज़्यादा प्रभावी होगा, ठीक है साथियों। तो यहाँ पर चौथा आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, क्या है अगला प्रश्न देखते हैं। गणित में समस्या के समाधान का निम्नलिखित में से कौन सा तरीका नहीं है, ठीक है, गणित में समस्या समाधान का, ठीक है, चित्रांकन बताइए। ऑप्शन दूसरा है अंत से आरंभ की ओर हल करना, और तीसरा क्या है रट लेना, और चौथा क्या है परीक्षण और त्रुटि विधि, ठीक है। बताइए क्या हो जाएगा आपका आंसर।
तो यहाँ पर हमें देखना नहीं, ठीक है, निगेटिव पॉइंट यानी कि ढूंढना है, ठीक है। अब इसमें सीधा सीधा आपके लिए दिख रहा है रट लेना, है ना, यानी रटने की बात तो हम बिल्कुल कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो यहाँ तो आपका सीधा सीधा आंसर तीसरा लगा देंगे आप, कोई भी आपके लिए जो है ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं क्या है अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सी गणितीय प्रक्रिया नहीं है, ठीक है। कंठस्थ करना पहला ऑप्शन है, नहीं दूसरा है, ठीक है। और पहला क्या है, अनुमान लगाना, और तीसरा है मापन, और चौथा क्या है, सरकार साकार कल्पना करना, ठीक है। तो इसमें भी हमें क्या देखना है, नहीं, ठीक है, नहीं हमारे लिए देखना, ठीक है। अब साथियों क्या है, अनुमान लगाना। हालांकि जैसे आपने मान लो प्रश्न दिया बच्चे के लिए, ठीक है, तो उसमें कुछ ना कुछ अनुमान लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, तभी तो उसके लिए मतलब ये एक प्रश्न दिया आपने कि आप इसके लिए सॉल्व करें, तो बच्चा सोचेगा कि हमें ये किस तरीके से सॉल्व करना, बच्चा अपना दिमाग लगाएगा, ठीक है। तो ये जो है निगेटिव पॉइंट नहीं है, ठीक है, तो ये सही होगा यहाँ पर। और मापना, तो मापना सही होगा, और साकार कल्पना करना है ना, जो है संकल्पना अपनी जो बच्चा बनाएगा, तो ये भी सही है। लेकिन सीधे सीधे अगर कंठस्थ की आप बात करेंगे, रट्टा लगाने की बात अगर करेंगे, तो ये बिल्कुल ही गलत है, जो कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या जो 2005 की है हमारी, वो भी इसके लिए मना करती है, ठीक है। तो उसमें कुछ खास पॉइंट हैं फ्रेंड्स, उनके लिए मैं लेकर के आऊँगा आपके लिए एक अलग से वीडियो में, ठीक है, और जिससे क्या है आपके प्रश्न फिर बहुत ही जल्दी ईजी तरीके से सॉल्व होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित उन परिस्थितियों में पनपता है जब, ठीक है, क्या है, दैनिक अभ्यास से बच्चों को सभी संकल्पनाएं सीखने के लिए विवश किया जाए। और अगला क्या है, बच्चे सुनते हैं और अध्यापक सक्रियता से व्याख्या करता है। और अगला क्या है, तीसरा विकल्प, बच्चे एक साथ सूत्रों का अभ्यास करते हैं और उन पर परीक्षा में प्रदर्शन करने का दबाव होता है। और चौथा है, गणित बच्चों के जीवन के अनुभवों का हिस्सा हो जाए, ठीक है। तो क्या यानी कि हमें करना चाहिए, है ना, अब इसमें पॉजिटिविटी हमारे लिए देखनी है, ठीक है। अब क्या है, दैनिक अभ्यास से बच्चों को सभी संकल्पना, यानी कि आप जो है एक निश्चित रूप से जो है रोजाना आते हैं और अपना लेक्चर देते हैं और चले जाते हैं, ठीक है, और बच्चों को सीखने पर विवश करते हैं, तो ये बिल्कुल ही गलत है। एनसीएफ बिल्कुल ही मना करता है, ठीक है। एनसीएफ कहता है कि आप बच्चों के लिए क्रिएटिव रखें, बच्चा करके सीखे और बच्चा जो है अपने अनुभवों को जो है व्यक्त करे, है ना। और क्या है अगला विकल्प, तो ये गलत हो गया पहला। दूसरा देखते हैं, बच्चे सुनते हैं और अध्यापक सक्रियता से व्याख्या करता है, यानी इसमें क्या है, बच्चे को आपने चुप्पी में लगवा दी और जो है अध्यापक जो है बस बोले जा रहा है, तो ये भी गलत है ना। बच्चे क्या है एक दूसरे से चर्चा करके ही ज़्यादातर सीखते हैं, ठीक है। अगला क्या है, तीसरा विकल्प, बच्चे एक साथ सूत्रों का अभ्यास करते हैं और उन पर परीक्षा में प्रदर्शन करने का दबाव होता है, तो ये जो है ये भी हमें नहीं करना, ठीक है। अब अगला देखिए आप विकल्प, बिल्कुल ही सही विकल्प है ना, क्या है, गणित बच्चों के जीवन के अनुभवों का हिस्सा हो जाए, ऐसा हमें जो है माहौल तैयार करना है, ठीक है। तो बिल्कुल ही सही है ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है हमारा। गणित के कक्षा कक्ष में महत्व दिया जाता है, किस पर दिया जाना चाहिए महत्व, ठीक है। पहला ऑप्शन है गणितीय विषय, प्रक्रिया और तर्क पर, दूसरा है समस्या समाधान की युक्तियों पर, तीसरा है गणितीय एल्गोरिथम यानी परिकलन प्रक्रिया और प्रणाली पर, चौथा है गणितीय विषय पर। बताइए क्या हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर आपका आंसर। तो साथियों देखिए अब कक्षा कक्ष में महत्व दिया जाना चाहिए गणित में किस तरीके से। अब देखिए पहला ऑप्शन देखते हैं हम, गणितीय विषय, प्रक्रिया और तर्क। अब इसमें देख रहे हैं यानी गणितीय विषय सही है, आप जो एक सब्जेक्ट ले लेंगे और उसके लिए आपको प्रस्तुत करना है ना, और प्रक्रिया होनी चाहिए उसकी, और जो है तर्क उस पर बच्चों का आना चाहिए, ठीक है। यही बिल्कुल प्रभावी ऑप्शन है वन, ठीक है। अब क्या समस्या समाधान की युक्तियों, तो ये बाद की बात है, है ना। क्या है ये, ये क्या कहता है, ये ऑप्शन दूसरा कहता है कि आप आएँ और प्रश्न बच्चों को सामने रखें और उसके लिए सॉल्व करा दें और उसमें जो सूत्र लग रहे हैं उनके लिए बता दें, तो ये हमारे लिए पहला काम नहीं है, ठीक है। और क्या है परिकलन प्रक्रिया और प्रणाली, तो ये भी हमारा पहला काम नहीं है, ठीक है। और गणितीय विषय पर जो है ये भी हमारी जो है बात सही नहीं है, ठीक है। तो क्या है तर्क की बात आई है, विषय की बात आई है, प्रक्रिया की बात आई है, ठीक है। ये बिल्कुल सही ऑप्शन है पहला, ठीक है। अब चलते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न पर, देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा पहलू बीजगणित में महत्व नहीं है, ठीक है। बीजगणित में महत्वपूर्ण नहीं है, सामान्यीकरण, मानसिक चित्रण, तीसरा है माप और चौथा है क्रम परिवर्तन। तो फ्रेंड्स इसका आपको जो है कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, ठीक है फ्रेंड्स। चौथ जो लास्ट हमारा प्रश्न है उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे नीरज को इजाज़त दीजिए। धन्यवाद साथियों, और मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, तैयारी में लगे रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद साथियों।